नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, सर्दियों का मौसम आता नहीं है कि एक मीठी डिश जो ज़्यादातर उत्तर भारतीय घरों में ज़रूर बनाई जाती है और वो है गर्मा गर्म टेस्टी गाजर का हलवा। जी हाँ दोस्तों, गाजर का हलवा तो आपने बहुत खाया होगा, गाजर भी बहुत खाई होगी, लेकिन क्या आपने काली गाजर के बारे में सुना है? जी हाँ, अगर जी हाँ दोस्तों, अगर आपको इसके बारे में जानकारी नहीं है तो आपको बता दें कि गाजर जो होती है ना, वो केवल लाल या नारंगी रंग की ही नहीं होती, बल्कि गाजर पर्पल या फिर काले रंग की भी होती है। दोस्तों, काली गाजर की खट्टी कांजी और काली गाजर का हलवा दोनों ही काफ़ी टेस्टी माने जाते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि काली गाजर को देसी गाजर भी कहते हैं। विशेष रूप से लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करती है और कई तरह के विशिष्ट स्वास्थ्य लाभ भी देती है। दोस्तों, लाल, नारंगी, काली, बैंगन सभी प्रकार की गाजर अत्यधिक पौष्टिक मानी जाती है, लेकिन काली गाजर विशेष रूप से शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट से भरी हुई होती है, जो सूजन से लड़ने और बहुत सारी हेल्थ बेनिफिट्स देने का काम करती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इसी काली गाजर के कुछ ऐसे फ़ायदे बता रहे हैं जो शायद आज से पहले आपने नहीं सुने होंगे। तो चलिए बताते हैं इसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। दोस्तों, अध्ययनों से ये पता चलता है कि काली गाजर में पाए जाने वाले शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट कैंसर से लड़ने में हेल्पफुल होते हैं। जी हाँ, चूहों पर 12 सप्ताह तक किए गए एक अध्ययन में सबसे पहले चूहों को कैंसर को बढ़ावा देने वाले यौगिकों के संपर्क में लाया गया और फिर कुछ चूहों को डाइट में काली गाजर का अर्क दिया गया, तो कुछ चूहों को सामान्य डाइट दी गई। स्टडी के नतीजे से यह पता चला कि जिन चूहों को काली गाजर खिलाई गई थी उसमें सामान्य डाइट वाले चूहों की तुलना में कैंसर का विकास कम हुआ। यानी कि इससे साफ जाहिर होता है कि ये कैंसर के लक्षणों को कम करने में हेल्पफुल होती है। इसका अगला फायदा होता है दोस्तों वजन घटाने में। जी हाँ, गाजर एक ऐसी सब्जी है जिसमें कैलोरी बहुत ही ज़्यादा कम होती है, लेकिन यह बहुत ज़्यादा पौष्टिक भी होती है, जिस कारण वजन को कम करने के लिए इसे बहुत ही बढ़िया डाइट माना जाता है। दोस्तों, काली हो या फिर बैंगनी गाजर हो, इन दोनों में घुलनशील फाइबर होते हैं। भोजन करने के बाद परिपूर्णता की भावना को पैदा करने वाले हार्मोन को बढ़ाकर आपकी भूख और भोजन का स्वाद दोनों को कम करने में हेल्पफुल होती है। दोस्तों, 100 महिलाओं पर किए गए एक अध्ययन में पाया गया कि जिन महिलाओं ने दोपहर के भोजन में करीब 200 ग्राम काली गाजर खाई, उन्हें उनका पेट पूरे दिन भर भरा भरा सा महसूस हुआ और उन्होंने दिन में कम भोजन खाया, जिससे वो ओवर ईटिंग करने से बची और उनके वजन घटाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिली।
दोस्तों, इसका अगला फ़ायदा होता है आर्थराइटिस के लिए। जी हाँ, एंथोसाइनिन पॉलीफेनॉल एंटीऑक्सीडेंट है जिसके सेहत से कई जुड़े बेहतरीन लाभ होते हैं। दोस्तों, एंथोसाइनिन से भरपूर खाद्य पदार्थ जो होते हैं जैसे कि काली गाजर, तो ये इन्फ्लेमेशन जैसी जुड़ी समस्याओं को दूर करने में हेल्पफुल होती हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि एंथोसाइनिन एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट की तरह वर्क करता है, जो संभावित रूप से हानिकारक योगी यानी कि प्रो इन्फ्लेमेटरी साइटोकिन्स को कम करने का काम करता है। तो दोस्तों, काली गाजर का यही गुण शरीर में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करके आर्थराइटिस के लक्षणों को कम करने में हेल्पफुल होता है, इसलिए आर्थराइटिस के मरीजों के लिए ये बेनिफिशियल मानी जाती है। दोस्तों, यह हार्ट रोगों से आपको बचा सकती है। जी हाँ, काली गाजर में एंथोसाइनिन भरपूर मात्रा में होता है और इसलिए यह हार्ट के रोग को कम करने में हेल्पफुल होती है। चौंतीस हजार से अधिक महिलाओं पर किए गए एक बड़े अध्ययन में ये बात सामने आई थी कि रोजाना 0.2 मिलीग्राम एंथोसाइनिन खाने से दिल की बीमारी का जो जोखिम होता है ना, वो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों, आपको बता दें कि मस्तिष्क के स्वास्थ्य के लिए भी काली गाजर बहुत ज़्यादा फायदेमंद मानी जाती है। जी हाँ, मस्तिष्क स्वास्थ्य में गिरावट से बचने के लिए एंथोसाइनिन को फायदेमंद माना जाता है। सात अध्ययनों की समीक्षा से ये पता चला है कि एंथोसाइनिन युक्त खाद्य पदार्थ जैसे कि काली गाजर का सेवन करने से बच्चों में, जवान लोगों में और बुजुर्गों में कुछ मानसिक परिणाम जिसमें मौखिक रूप से सीखने और याददाश्त शक्ति शामिल होती है, उसमें सुधार देखने को मिला है। इसके अलावा दोस्तों, यह शुगर को भी कम करती है और कोलेस्ट्रॉल को भी कम करने का काम करती है। जी हाँ, मेटाबॉलिक सिंड्रोम एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें लक्षणों का एक गुच्छा देखने को मिलता है, जिसमें ज़्यादा पेट की चर्बी और उच्च cholesterol, BP, blood sugar level ये सब शामिल होते हैं। दोस्तों, जानवरों पर की गई एक स्टडी से पता चलता है कि काली गाजर में पाए जाने वाला एंथोसाइनिन कोलेस्ट्रॉल और ब्लड शुगर को दोनों को कम करने का काम करता है। दोस्तों, चूहों पर की गई स्टडी के नतीजों की माने तो काली गाजर का जूस पीने से fatty liver, high blood sugar, high BP और हार्ट की मांसपेशियों में जकड़न जैसी समस्या दूर होती है। तो दोस्तों, देखा आपने, ये थे काली गाजर के कुछ लाजवाब फायदे जो हो सकता है आज से पहले शायद आपने नहीं सुने होंगे। तो दोस्तों, यही थी मेरी आज की जानकारी जो होती है यहीं समाप्त।
तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि हर व्यक्ति तक ये वीडियो पहुँच पाए।